S.S.C. पेपर लीग विवाद में केंद्र सरकार ने CBI जांच का आदेश दे दिया है लेकिन इसके बावजूद परिक्षार्टियों का आंदोलन जारी है मांग मानने के बावजूद आखिर क्यों संतुश नहीं है चातर बता रही है गोन्यू समवादाता नमिता सिंग S.S.C. ऑफिस के बाहर आठ दिन से चल रहा आंदोलन खत्म होने का नाम नहीं ले रहा समवार को केंद्य ग्रिमंत्री राजनाथ सिंग ने इस मामले में CBI जांच का आदेश भी दे दिया लेकिन चातर अपनी मांगों को लेकर अडे हुए हैं इनका कहना है कि केंद्र सरकार के इस आदेश में कोई स्पष्टता नहीं है लेकिन बाकी सब जो एक्जाम से उनके उपर भी होने चाहिए इस साल कंबाइंड डाजुएशन लेवल के पेपर में करीब दो लाग चातरों ने हिस्सा लिया था लेकिन पेपर लीक हो गया तभी से परीक्षारती SSC की तरफ से आयोजित सभी परीक्षाओं में एक निश्चत समय सीमा के भीतर CBI जांच की मांग कर रहे हैं मगर दूसरी और कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल की परीक्षाएं हो रही हैं इस साल देश भर से 60 लाग से जादा युवा SSC की इस परीक्षा में हिस्सा लेंगे लेकिन अंदोलन कारियों की मांग है कि जांच पूरी होने तक ऐसी सभी परीक्षाओं पर रोक लगाई जाए हम यह चाहते हैं कि जो आउनगोई एक्जाम हैं CHSL 63 लाग का में उस पर इस्टे चाहते हैं और साथ में जो 9 मार्च का जो CGL 21 तारीक का पेपर करवा रहे हैं उसको भी हम इस्टे चाहते हैं जो आग जब तक जांच नहीं हो जाती तब तक हम पूरी एक्जाम परिष्टे चाहते हैं आप CBI की जांच जो करवा रहे हो हमें वेंडर का भी ओडिटिंग चाहिए आप वेंडर के चीएचसल का एक्जाम जो अभी चल रहा है वो 63 लाग का एक्जाम है पटना, कानपूर, गौलियर और जैपूर जैसे शहरों में भी विरोध प्रदर्शन करके दिल्ली में चल रहे आंदोलन को गती देने की कोशिश की जा रही है चात्रों ने अपना विरोध प्रदर्शन वापस लेने से इनकार कर दिया है उनका कहना है कि सरकार की तरफ से कोई स्पश्टिकरण नहीं आया है कि ये जांच किस एक्जाम के लिए की जाएगी उनकी मांग है कि सभी S.A.C. के एक्जाम्स की C.B.I. जांच कराई जाए और जब तक ये जांच एक टाइम बाउन मैनर में नहीं की जाती और इसका एलान नहीं किया जाता वो अपना विरोध जारी रखेंगे कैमरा परसन रफीक खान के साथ नमिता सिंग गोनीज